जो भी आपके थॉट्स हैं या फिर जो भी आपके क्वेश्चंस है, Google AdSense Pin कहाँ से आता है, Google AdSense Pin आता कब है। मान लो आप गांव से हो तो गांव में बहुत ज़्यादा होता है, अगर आप एक छोटे क्रिएटर हो तो भाई ध्यान में रखना, आपका जो Google AdSense Pin हो सकता है कि ना भी आए आपके एड्रेस पे, वो रिटर्न कर दे, तो आप ये जरूर से ध्यान रखना। ओके, तो यार सबसे पहले तुम लोगों को मैं thanks बोलना चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि यार तुम लोगों के इतना ज़्यादा सपोर्ट के वजह से फाइनली इस चैनल का जो Google AdSense Pin है वो आ चुका है और इसको मैंने लेमिनेट करवा दिया है, तुम लोग देख सकते हो, ताकि ये फ्यूचर में ऐसे ही बना रहे और मैं इसे देख सकूं, क्योंकि भाई मैंने मेहनत किया है और तुम लोगों के सपोर्ट की वजह से ये Google AdSense Pin आया है, इसके लिए मैंने इसको लेमिनेट कर रखा है। ओके, देखो यहाँ पे Google AdSense Pin से रिलेटेड मैं आपको बताऊंगा कुछ, यहाँ पे जो भी आपके थॉट्स हैं या फिर जो भी आपके क्वेश्चंस हैं वो क्लियर करूंगा। एंड आज के इस वीडियो में ये सब कुछ कवर करेंगे कि भाई Google AdSense Pin आता कहाँ से है, Google AdSense Pin आने में कितना दिन लगता है, Google AdSense Pin के लिए अप्लाई करते हैं तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हमको वहाँ पे मांगता है, और यहाँ पे कुछ और भी डिटेल्स को हम कवर करेंगे। तो आज का वीडियो जितने भी न्यू क्रिएटर्स हैं जिनका अभी तक Google AdSense Pin नहीं आया है, भाई तुम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा आज का वीडियो नॉलेजफुल वीडियो होने वाला है। तो वीडियो को एंड तक वॉच यार जरूर से करते रहना। लेकिन यार उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक कर ही लीजिएगा। चलो वीडियो शुरू करते हैं, जल्दी से आपको बताते हैं कि Google AdSense Pin क्यों, कैसे, कहाँ से आता है। तो यार ये रहा Google AdSense Pin। सबसे पहले जानते हैं कि Google AdSense Pin आता कब है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप अपने YouTube channel को या फिर कोई भी वेबसाइट को क्रिएट करते हो, अगर आपका YouTube channel है तो आपका चैनल जब मोनेटाइज हो जाएगा, आप Google AdSense ऐड कर देंगे अपने चैनल में। ऐड करने के बाद में अगर आपका जब टेन डॉलर कंप्लीट हो जाएगा ना, तो यहाँ पे ये Google AdSense Pin आपके एड्रेस पे भेज दिया जाता है। तो आप सबने जान लिया कि Google AdSense Pin कैसे आता है, लेकिन मैं आपको अब ये बताता हूँ कि Google AdSense Pin क्यों नहीं आता है। बहुत से ऐसे क्रिएटर्स हैं, बहुत से ऐसे यूजर्स हैं जिनके पास में Google AdSense Pin आता ही नहीं है, फिर यूट्यूब को मेल की तरफ से भेजना पड़ता है। आखिर ऐसा क्यों होता है? तो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप प्रॉपर एड्रेस, अपना जो एड्रेस, मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ, क्योंकि जो मेरा पार्सल बॉय है जो कि पोस्टमैन होता है, उसने खुद बोला है कि मेरे में जो मैंने डाला था एड्रेस, वो मैंने एक गलती किया था, और गलती वो था कि मैंने ओनली जो पैन कार्ड वही लिख दिया था और थोड़ा बहुत डिटेल डाल दिया था, मतलब अपना मतलब एड्रेस आप बोल सकते हो। मैंने प्रॉपर एड्रेस नहीं डाला था, क्योंकि अगर मान लो आप गांव से हो तो गांव में बहुत ज़्यादा होता है, शहर में तो आप बिल्डिंग नंबर वगैरह से आप मंगवा सकते हो, Google AdSense Pin इजीली आ जाता है। बट गांव में ये होता है ना कि गांव में अगर आप डालते हो नहीं प्रॉपर एड्रेस तो आपका जो है वो Google AdSense Pin आने में टाइम लग सकता है या फिर आएगा ही नहीं। देखो तो आपको एड्रेस में डालना क्या है, जब भी आप अप्लाई करो Google AdSense के लिए, तो अगर आप एक छोटे क्रिएटर हो तो भाई ध्यान में रखना, प्रॉपर एड्रेस डालना, ये गलती मत करना कि बस पैन कार्ड पे जो नाम है वही डाल देना, क्योंकि जब भी आपका पोस्टमैन आपके गांव में आता है तो आपका मतलब जो कि घर के नाम के आसपास में, जैसे कि मान लो कि कोई मंदिर है, कोई मस्जिद है, या फिर वहाँ पे नंबर तो नहीं दिया जाता है, क्योंकि पोस्टमैन जो होता है पोस्टमैन लेके आता है और नंबर वगैरह पे वो कॉल नहीं करता है फ्लिपकार्ट की तरह और अमेजोन की तरह में, तो वो सीधे से नाम पूछता है कि नाम इनका घर कहाँ पे है, इनका घर कहाँ पे है। तो ऐसे लोगों का नाम डालना जिनको आपके गांव वाले चिन्हते हो, और जैसे ही पोस्टमैन नाम पूछे कि इनका घर कहाँ पे है तो वो इजीली बता दे कि भाई वहाँ पे है, वहाँ पे चले जाइए, यहाँ जगह पे है, ठीक है। तो ये डिटेल में आप ध्यान रखना, अगर आप गाँव से कोई भी क्रिएटर है भाई तो एड्रेस जो है ना वो ऐसा डालना कि कोई भी पोस्टमैन अगर पूछे आपके गांव वालों से तो वो सीधे से बता दे। ये गलती अगर आप कर देते हो, अगर एड्रेस में सही से नहीं डालते हो तो भाई आपका जो Google AdSense Pin हो सकता है कि ना भी आए आपके एड्रेस पे, ठीक है, वो रिटर्न कर दे। तो आप ये ज़रूर से ध्यान रखना, ओके। तो अब कुछ क्रिएटर्स भाई के माइंड थॉट्स को क्लियर करते हैं। बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि भाई इसके अंदर रहता क्या है, तो मैं आपको बता दूं ज़्यादा कुछ नहीं रहता है इसमें। अगर आप इस यहाँ पे आप देख सकते हो स्लाइड रिमूव लिखा है, तो यहाँ पे जैसे ही आप रिमूव करते हो आपके पास में आएगा, तो इसके अंदर 6 डिजिट का बस ओनली पिन रहता है, मतलब लिखा हुआ होता है, और कुछ यहाँ पे लिखा होता है, जैसे मैंने पूरा क्लियर करके नहीं देखा है, पिन मैंने ओनली देखा, पिन से मैंने वेरीफाई कर दिया, बस पिन रहता है जिसको अगर आप डालते हो तो वेरीफाई हो जाता है। अगर आपको वेरीफाई नहीं करने आता है तो भाई यूट्यूब ऐसे बहुत से सर लोग हैं हमसे बड़े-बड़े जिन्होंने वीडियोस ऑलरेडी बना रखा है कि आप जाके कैसे Google AdSense Pin को वेरीफाई कर सकते हैं। तो इसमें अंदर कुछ ज़्यादा नहीं होता है, ये नहीं कि पैसा वगैरह मतलब ये सब नहीं होता है, आप ध्यान में रखना, बहुत से लोग सोचते हैं। तो भैया इसमें रहता है बस 6 डिजिट का पिन, जो कि अप्लाई कर तो आपका एड्रेस जो वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जाता है। तो अब बात करते हैं Google AdSense Pin कहाँ से आता है, क्योंकि YouTube पे सबसे ज़्यादा सर्च होने वाला यही क्वेश्चन है कि Google AdSense Pin आखिर आता कहाँ से है Google AdSense से लेकर के, ठीक है। बहुत से क्रिएटर सर्च करके देखते हैं। तो भाई मैं आपको बता दूं, जो भी Google AdSense Pin आता है ना, यहाँ पे मैं एक फ़ोटो खींच करके लगा दूंगा, ये लिखा है गोरेगांव मुंबई, ठीक है, 63। तो यहाँ पे गोरेगांव मुंबई से आपका जो Google AdSense Pin है वो आपके एड्रेस पे सेंड किया जाता है। तो बस यहीं से आता है Google AdSense Pin.